नमस्कारम एवरिवन तो आज हम बाइलोचकल क्लासिफिकेशन का मैंड मैप पढ़ने जा रहा हैं इस चैप्टर के मैंड मैप को मैं पहले भी बना चुका हूँ लेकिन एक्षिलिए उसमें कुछ पाइंट छूट गये थे नहीं है और morphology of flowering plant भी मैं जल्दी ही update कर दूँगा ठीक है इन तीनों के अलावा बाकि जितने भी chapters है उनके mind map एकदम perfect है उनमें कोई दिक्कत नहीं ठीक तो इन ही तीनों को update करना था जिसमें से दो अलेडी हो चुके है जो बचा हुआ है वो भी मैं जल्दी ही कर दूँगा ठीक है तो शुरू करते हैं इस chapter को पढ़ना सबसे पहले हम system of classification से तो जो पहला scientific item था classification का वो Aristotle ने किया था scientific item मतलब होता है प्रयास तो सबसे पहला scientific प्रयास था जो वो Aristotle के दौरा किया गया इन्होंने plants को तीन category में और animals को दो category में divide किया plants को इन्होंने size के basis पे divide किया herbs जो की काफी चोटे होते हैं सरफ जिनको आप जाणिया कहते हैं जो थोड़ा बड़े होते हैं और trees जो की काफी बड़े होते हैं जिनने आप पेड कहते हैं ठीक है animal को इन्होंने जो blood था उसके रंग के basis पे divide किया जिनके पास red color का blood है उसको एक category में रखा और जिनके बास red के अलवा किसी भी और color का blood है उनको अलग category में रखा ठीक है तो have red blood and don't have red blood ये दोनों category animal के लिए थी ठीक तो ये classification Aristotle का अब आते हैं two kingdom classification जो की दिया गया कैरूलस लीनियस द्वारा इन्होंने जो दो kingdom बताया है वो है planty और animalia तो सिर्फ दो kingdom थे एक planty और एक animalia ठीक है और यहाँ पर drawbacks थे क्या drawbacks मतलब होता है कमी है क्या क्या कमी थी इनके classification के system में don't separate eukaryote and prokaryote इन्होंने eukaryotes और prokaryotes को अलग-अलग नहीं रखा एक साथ ही रख दिया ठीक है तो kingdom classification को classification में जो की linear के दोरा दिया गया था ठीक है तो अच्छे से याद रखिएगा इन कमी हों के basis पर question बंदते हैं ठीक है अब आते हैं five kingdom classification पे तो five kingdom classification डूरार दिया गया था 1969 में ऑच्छ सेस्टिया इंपॉर्टेंट है अच्छ से याद रखिए का 1969 में रही टेकर के द्वारा दिया गया था क्या criteria था criteria मतलब किस basis पे इन्होंने classification किया था cell structure यानि cell का क्या structure है थैलस organization जिसको आप body organization भी कहते है यानि कि tissue level का है cell level का organization है इस type से ठीक है nutrition मतलब खाना कैसे खाते हैं reproduction कैसे करते हैं और phylogenic relationship मतलब evolutionary जो relationship है ordinance के बीच में उसको भी इन्होंने consider किया था ठीक है तो यह पांच criteria है जिनके basis पे आरेज विचेकर ने पांच kingdom बनाए थे पांच kingdom कौन कौन से है monera, protista, fungi, planty और animalia ठीक है monera, protista और fungi ये तीनों kingdom हम इसी chapter में पढ़ेंगे kingdom planty के लिए एक अलग chapter है जिसको आप plant kingdom कहते हैं और kingdom animalia के लिए भी एक अलग chapter जिसको आप animal kingdom कहते हैं ठीक है तो planty और animalia जो है उनको हम यहाँ पर नहीं पढ़ेंगे हम यहाँ पर क्या पढ़ेंगे monera, protista और fungi सिर्फ ये तीन बाकि planty और animalia के लिए अलग chapter है तो उनमें हम उसके बारे में पढ़ेंगे ठीक है तो शुरू करते हैं पहला kingdom पढ़ना जिसको कहते हैं monera जो monera है इसमें सारे के सारे pro carriot रखे गएते हैं इसमें जो soul member है soul member मतलब main member जो है वो है bacteria ठीक है bacteria के बारे में आपको याद रखना है इसकी most extensive metabolic diversity होती है extensive मतलब कह लिजे बड़ा या कह लिजे फैला हुआ तो सबसे जादा तरीके की metabolic diversity यानि अलग-अलग तरीके की reactions, अलग-अलग तरीके का nutrition दिखाता है ठीक है दूसरी चीज, shape के basis पर इसको चार तरीके का हम कह सकते है caucus यानि जो कि spherical shape के होते है bacteria उनको caucus कहा जाता है, बैसलाई जो कि rod shape के होते है spherical shape मतलब जैसे football होता है, ठीक है bysyलाई मतलब जो rod shape के होते है, rod के तर Krit developers मतलब जो spiral के shape के होते है, ठीक wibrio मतलब जो comma के shape को होते हैं जैसा comma होता है ठीक है तो ये चारो आपको याद होना च extent और के shape को होते हैं ये आपको याद होना च deles Take It अब जो heterotrophic bacteria होते हैं ये सबसे ज़्यादध यानि सबसे जादा तरह के जो bacteria पाए जाता है वो heterotrophic होते हैं काफ से नहीं बना चूट bacteria से होती है जो कि heterotrophic होते हैं ठीक है अब आते है classification bacteria का तो bacteria ncrt न दो तरीके के बता हैं यू bacteria और archybacteria जो यू bacteria होते हैं इनको true bacteria कहा जाता है ठीक है इसमें एक important example है साइनो bacteria जिसके बारे में कुछ चीज़ें आपको याद होनी चाहिए इसको मैं इस तरीके से स्टार बना देता हूँ ठीक है तो साइनो बैक्टिरिया जो है इसको blue green algae भी आप कहते है यह तरह का u-bैक्टिरिया है क्या याद होना चाहिए इसके बारे में इसकी जो colonies होती है साइनो बैक्टिरिया की surrounded by gelatinous seed एक तरीकी की शीथ होती है, एक तरीकी चादर होती है, जिसे हम gelatinous चादर कहते हैं, इसी से surrounded रहती है, ठीक है, तो इनकी जो colonies होती है, बिसिकली इनकी उपर एक चादर रहती है, एक covering होती है, बिसिकली, नॉस्टोक और एने बिना एक तरह के cyanobacteria है, इनके पास heterocyst होता है, heterocyst जो होती है, वो एक तरह की special तरीके की cell होती है, और ये जो cell होती है, heterocyst ये nitrogen fixation करती है, ठीक है, तो नॉस्टोक और एने बिना पास जो cell होती है, एक तरह की special cell heterocyst, जो की nitrogen fixation में help करती है, ये आपको याद होना चाहिए. ठीक काफी बार question आया heterocyst पर ठीक. फिर आते हैं archibacteria. archibacteria जो होते हैं, can survive hard habitat hard मतलब बहुत ही कठिन जो habitats होते हैं, जहाँ पर बहुत ज्यादा ठंडी है बहुत ज्यादा गर्मी है, उसको भी ये survival कर सकते हैं वहाँ भी ये जिन्दा रह सकते हैं क्यों due to different cell wall क्योंकि इनके जो cell wall होती है बाकी bacteria से अलग होती है इनके पास special cell wall होती है और उसी cell wall के वजए से ये कहीं भी survival कर लेते हैं basically opopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopopop नो गाय भैस होती है इनके गोबर में भी मेथनोजन पाया जाते हैं ठीक है और मेथनोजन जो है मिथेन बनाते हैं जिस्से बाइयो गैस है कै लिजिए गोबर गैस हम बना सकते हैं ठीक यह अर्चिबैक्टियय और यो बैक्टियय बारे में सारी चीजे पता होनी चाहिए तो यह हमारा पहला पेच था, वाते हैं दूसरे पेच पे तो यह हमारा दूसरा पेच और इसमें भी मॉन्रा से रिलेटेड एक और चीज पड़ना है माइको प्लाजमा जो mycoplasma है इसके उपर कोई cell wall नहीं है ठीक है no cell wall smallest living cell है यानि अभी तक जितनी भी living cell हम ने देखिए उसमें से सबसे छोटी cell जो है वो mycoplasma की होती है can survive without oxygen यानि बिना oxygen के ये जिन्दा रह सकते हैं survive कर सकते हैं ठीक है ये तीनों point neat में पुछे गए हैं जो kingdom protesta है इसमें all unicell or uk dots रखे गया है मतलब जितने भी एक cell wall है uk dots है वो सारे के सारे protesta में रखे गया हैं NCRT लिखता है कि kingdom protesta जो है इसकी boundaries are not well defined जो kingdom protesta है इसकी boundaries अच्छी तरीके से defined नहीं है मतलब अगर आप protesta का कोई मेंबर देखेंगे तो हो सकता है आपको plant के तरीके character दिखें उसके अंदर ऐसा क्यों है क्योंकि इसकी जो protesta है इसकी boundaries अच्छी तरीके से defined नहीं मतलब इस kingdom को अच्छी तरीके से defined नहीं किया गया है ठीक है तो अगर आप मतलब अगर हम detail लेक्चर पढ़ड़े होते हैं तो मैं इसको अच्छी तरीके समझाता लेकिन अभी आपके पास इतना time नहीं तो आपको इसको याद रखना होगा ठीक है तो protesta kingdom की boundaries अच्छी तरीके से defined नहीं है ठीक इसमें total 5 classes हमें पढ़नी है क्राइसोफाइड, डाइनो फ्लेजलेट, यूगलेनोइड, स्लाइम मौट्स और प्रोटोजोन ठीक है तो एक एक करके पढ़ते हैं पहला है हमाँ पास cryosophyte, cryosophyte में दो organism है, dismits और diatums, जो dismits होते हैं इनको golden algae कहा जाता है सिर्फ एक ही बात इनके बारे में याद ही रखनी ठीक है, तो dismits के बारे में सिर्फ एक चीज़ा रखना है कि इनको golden algae कहा जाता है जो diatums होते हैं ये important है, इनको chief producer of ocean कहा जाता है, यानि समुद्र का सबसे अच्छा producer कहा जाता है producer मतलब कोई चीज़ produce कर रहे होंगे, तो क्या produce कर रहे हैं अभी हम देखेंगे अच्छा, diatums की जो cell wall होती है, ये एक soap box के तरह की होती है, जैसे साबुन का डिबबा होता है, वैसे ही diatums की cell wall होती है और इनके cell wall में silica का deposition होता है, अब जो silica है ये काफी जादा resistive material है, मतलब काफी जादा दिनों तक ये रहता है, ठीक है और इसी silica के वज़े से इनकी cell wall जो होती है, indestructible हो जाती है, मतलब destroy नहीं हो सकती, मतलब खतम नहीं कर सकते हैं हम इसको, ठीक है तो silica के वज़े से जो diatums की cell wall होती है, ये तनी मजबूत है आती है, कि ये destroy नहीं हो सकती, ये खतम नहीं हो सकती अब इसी वज़े से जो सिल्का की जहां पे यह डायटम्स रहते हैं उस जगह पे जब डायटम्स मर जाएंगे तो उनकी सिल्वाल वैसे की वैसी पड़ी रहती है और जब यह सिल्वाल एकटा होती चली जाती है सिल्वाल gets deposited over billions of years तक जब सिल्वाल इनकी एकठा होती है filter में यूज किया जाता है filter करने में और syrups में यूज किया जाता है ठीक है और इसी वज़े से इनको producer कहा गया है तो यह क्या produce कर रहे है अर्थ प्रिड्यूस कर रहे है ठीक है basically तो डाइटम्स को बारे में अच्छे से यह सारे पॉइंट्स याद रखेगा काफी important है पूछा आता है ठीक है तो यह होगा हमारा ग्रीन हो सकता है कोई ब्राउन हो सकता है ठीक तो अलग-अलग color के होते हैं यह क्योंकि pigments इनमें अलग-अलग तरीके के होते हैं ठीक है अब जैसे लिखा हुआ इनके अपर दो फ्लेजला देखने को मिलेगा आपको दो फ्लेजला होंगे एक लोगिट्यूडनल होगा यानि एक इनके body के along होगा एक ट्रांसवर्स होगा यानि side cure होगा एक इनकी wall plates मतलब cell wall की जो प्लेट्स है उनके बीच से निकला हुआ होगा दूसरा वाला फ्लेजला ठीक है तो दो फ्लेजला होगे एक longitudinal होगा दूसरा transverse होगा इना furrow between furrow मतलब खांच ठीक है तो जो wall plates है जो cell wall है उनके बीच में खांच बनी होगी एक उसी में से फ्लेजला निकला होगा ठीक है इस तरीके से तो one transverse इना furrow between wall plates ठीक पेट्स मैंने लिख दिया प्लेट्स होगा ठीक है यह PLATS ठीक अच्छा अब red tights के बारे में पढ़ लेते हैं rapid multiplication of red dynoflagellets goniologs example in CR10 दिया है तो goniologs जो है एक तरह का red dynoflagellets है red color का जब यह बहुत ही तेजी से multiply करता है बहुत ही ज्यादा तेजी से divide करता है तो red color की tide हमें ocean में देखनों मिलती है red color की लहरे देखनों मिलती है ठीक है होता क्यों है rapid multiplication को है जैसे अच्छा जब यह multiply करते हैं तो यह कुछ ना कुछ toxin release करते हैं कुछ ना कुछ toxin मतलबता है जहरीला substance release करते हैं और यह toxin जो होता है यह आस पास की जो fishes हैं उनको kill कर सकता है मार सकता है ठीक है तो fishes है वो मर सकती है ठीक तो यह होगा है डाइनो फ्लेजर के बारे में रेड टाइट इंपोर्टेंट है और फ्लेजला इंपोर्टेंट है यह दोनों काफी पूछे जाते हैं ठीक है अब आते हैं यूगलेणोड पे हैव पेलिकल इंस्टेड ऑफ सल्वाल जो यूगलेणोड ह होते हैं इनमें पेलिकल नाम की प्रोटीन की लेयर पाई जाती है इन में भी फ्लेजला पाई जाते हैं एक लौंग होता है और एक होता है और एक लंबा एक तो हायर प्लांट, यूग्लाइड में जो पिगमेंट होते हैं, ये हायर प्लांट के तरह के होते हैं, जैसे हायर प्लांट मतलब जो एंजियो इस्पर्म होते हैं, जो जिमनो इस्पर्म होते हैं, उनके पिगमेंट के तरह इन में भी पिगमेंट पाये जाते हैं, ठीक है, अ मतलब आज पास जो भी जानवर होगा उसको ये खा सकते हैं, ठीक है, जानवर इंदसेंस मतलब जो भी चीज खाना होगा इनको, ठीक है, तो अगर light है इनके पास, यानि sunlight अगर present है, तो ये photosynthes करके खुद खाना बना लेंगे, और sunlight अगर नहीं है, तो ये जो है, heterotrophic हो करते हैं, कि जैसे जो सड़ी गली चीज़ों हैं, उनके उपर फीट करते हैं, जैसे एक पेड़ है, वो पेड़ गिर गया, सड़ने लगा, तो उसको उपर ये ग्रो कर जाएंगे, और उस पेड़ को धीमे-धीमे गला के खाने लगेंगे, ठीक है, अच्छा, इन favorable conditions, they form an aggregate called plasmodium, जब conditions अच्छी होती है, favorable condition, मतलब temperature अच्छा हो, ठीक है, बारिस अच्छी हो, इस तरीके कि जो condition, इनके हिसाब से, जब भी conditions अच्छी होती है, ये एक aggregate बना लेते हैं, जिसको हम plasmodium कहते हैं, ठीक है, अगर unfavorable condition आएगी, तो जो plasmodium होता है, differentiate कर जाता है, मतलब य sport जो होगा, वही आगे चलके इनको, मतलब इनकी जो, इनकी जो प्रिजाती है, उसको आगे बढ़ाएगा, ठीक है, तो basically जो sport बना लेते हैं, reproduction करने के लिए, ठीक, तो ये favorable condition में, plasmodium बनाएंगे, unfavorable condition में, fruiting bodies बनाएंगे, ठीक है, तो ये हो गया, चौथा slime mold, और पां प्रो जोन्स होते हैं, इनको primitive relative of animal कहा जाता है, यानि animals का पुराना रिस्तेदार बताएंगे जाता है, या के लिजे पूर्वच कहा जाता है, ठीक है, तो proto zohan को animals का पूरवच कहा जाता है, ठीक, चार तरह के protozoan हमें पढ़ने हैं, ameboid, flagellated, ciliated, और isprozoan, जो ameboid होते हैं यानि amoeba के तरह होते हैं marine forms have silica cells on their surface इन में जो marine forms होते हैं marine मतलब जो खारे पानी में रहते हैं उनमें silica की cells पाई जाती है उनके surface के उपर ठीक है यह याद रखिएगा example याद रखिएगा amoeba और antimoeba आसान है याद करना amoeba का example amoeba और antimoeba ठीक दूसरा है flagellated जैसे की नाम बता रहा है इसमें flagella होगा ठीक है इसमें एक काफी अच्छा example है trypanosoma इसको अच्छे स्याद रखिएगा trypanosoma जो होता है sleeping sickness नाम की disease cause करता है ठीक है तो trypanosoma क्या है एक तरह का flagellated protozoan है ठीक फिर है ciliated ciliated जो है इनमें cilia पाए जाएगा नाम से ही लग रहा है have cavity called gullet इनके पास एक cavity पाए जाते है जिसको gullet कहते है ठीक है जैसे हमारे पास मू होता है वैसे इनके पास gullet होता है ग्रेट से जो खाना और पानी होता है वो body के अंदर जाता है ठीक और इसका एक्जामपल है paramecium और paramecium में आपने देखा होगा कई सारे ciliya मतलब हाजारों ciliya रहते हैं body के ऊपर ठीक है तो यह ciliated का example है चौथा इस्पोरो जो होता है इनके जिंदगी में एक infectious spore-like stage जो है जरूर बनती है ठीक है इसी वाज़े से इनको sporozone कहा गया है example है plasmodium जो कि malaria cause करता है यह आप human health and disease वाले chapter में भी पढ़ेंगे इच्छे से ठीक है तो यह हमारा पाच्वा हो गया protozone और इसी के साथ हमारा protista खतम हो गया ठीक है तो जो fungahi होते है all are philamentas except east जित्क होते है सारे के सारे फिलाब मेंटास हुते है मदael धागे के तरह रहते हैं except east east को छोड़के east जो जो होता है uniquisiller होता है ठीक है अब अगर हम माल ले कि यह एक fungus है ठीक है ऐसा fungus कोई होता नहीं यह दिखने में लेकिन अगर माल लो कि यह एक fungus है तो जो fungus होते हैं उनके उपर हाइफी पाये जाते हैं हाइफी जो ये छोटे धागे-धागे टाइप के structure हैं बाल के तरह के ये जो होते हैं इनको हाइफी का जाता है ठीक है तो जो फंजाई होता है इनके उपर हाइफी पाये जाता है जो हा हाइ-fee होते हैं वो दो तरह होते हैं एक इस तरीके से जिसमें cross the wall पाई जाये यह जो लायने बनी हुई है यह basically cross walls है अंदर एक टरह की दिवाल है basically عट यह एइसको हम septa भी कहते हैं तो हाइ-fee दो तरह होते हैं Certainly septate was bog side of the एक होते हैंत्ब जिसमें cross वाल नहीं रहेगी ठीक तो ये वाला हाइफी कैसा है ये सेप्टेट है और ये दोनों कैसे है ये सीनो से ठीक है ठीक अब आते हैं सेलवाल सेलवाल जो होती है ये काइटिन की बनी होती है साथ में पॉली सेक्राइट्स भी होते हैं कई बार पुछा गया है फंजाई के सेलव phase नाम की एक phase होता है जो कि ascomycetis और basidiomycetis में पाई आ जाता है अभी आपको हो सकता है ना सवर में है अभी थोड़ी देरे सवर में आएगा ठीक है तो ascomycetis और basidiomycetis यो दोनो fungus है दो तरह के अलग अलग और इनके अंदर dicaryophase पाई जाती है plasmo gamey, karyo gamey और meiosis ठीक है plasmo gamey यानि protoplasm का fusion ठीक है जो protoplasm होता है उसका fusion plasmo gamey कह लाता है karyo gamey यानि fusion of nuclei nucleus का जो fusion होता है उसको हम karyo gamey कहते है उसके बाद meiosis होती है meiosis in gigot to give haploid spores ठीक है meiosis होगी gigot में जिससे haploid spores बनेंगे ठीक तो ये तीन step होते है इनके sexual cycle में अब किस basis पे इनका classification किया गया है चार तरीके के class में इनको divide किया गया है phicomycet, ascomycet, basidiomycetis और deuteromycetis ठीक है ये चार तरीके तो किस basis पे classify किया गया है morphology of mycerium यानि mycerium किस तरह का है mode of spore formation यानि spore किस तरीके से बनते हैं इसके लाओ floating bodies जो है वो किस तरीके की है, ठीक है तो इन तीनों चीजों के basis पे classification किया गया है fungus का, ठीक तो अब एक एक करके पढ़ते हैं चार ओओ classes को, पहला है phicomycetis, ठीक है, मैंने green color का कर दिया है fungus का है, ठीक यह जो red वाला था यह red वाला, यह protista का था, ठीक है और यह जो green वाले हैं, यह किस का है, fungus के तो जो phicomycetis है, यह सबसे पहली class है इसमें mycelium जो होता है, cynocytic type का होता है और यहीं पर याद रख लीजिए कि इसके लाओं बाकी तीनों class में जो mycelium है, वो septate वाला पहला पहला जाएगा, ठीक तो cynocytic mycelium सिर्फ phicomycetis में पहला जाता है अच्छे से ध्यान रखिएगा, ठीक है तो phicomycetis में mycelium cynocytic होता है reproduction जो होता है, asexual वाला reproduction jewish spore और aplenospore से होता है, ठीक है jewish spore, aplenospore से, asexual reproduction होता है यह दोनों spore जो है, यह endogenously produced होता है मतलब body के अंदर बनते हैं, ठीक है तो याद रखिएगा, asexual reproduction होता है jewish spore, aplenospore से होता है जो की endogenously produced होता है जो sexual reproduction होता है, यह gyigo spore से होता है ठीक है, अब इसका example क्या है rhizopus, albugo, mucar आप राम याद कर सकते हैं r से rhizopus, a से albugo और m से mucar, ठीक है तो राम आप याद रख सकते हैं, ठीक तो यह हो गया phycomycety, अब आते हैं asco पे तो ascomycety इसको sac fungi कहते हैं अच्छा, जो phycomycety होता है इसको algal fungi कहा जाता है लेकिन NCR team क्योंकि दिया नहीं है तो मैंने लिखा नहीं है, ठीक है NCR team नहीं दिया है, अगर आप याद रखना चाहें तो याद रख लीजिए phycomycety इसको algal fungi कहते हैं कभी-कभी, ठीक है ascomycety इसको sac fungi कहा जाता है common name है, reproduction इसमें कैसा होता है sexual reproduction, conidia के थुरू होता है conidia भी एक spore है, जो की exogenously बनता है ठीक है, बाहर बनता है body के sexual जो spore है, वो है asco spore produce endogenously on sky sky जो होते हैं, वो छोटे-छोटे back तरह के structure होता है थैले के तरह के structure होते हैं, ठीक है तो जो sky होते हैं, ये basically sack like structure होते है थैले के तरह के structure होते हैं जिस पे endogenously asco spore बनते हैं, ठीक है, तो याद रखेगा asco spore कहां बनते हैं, sky पे, ठीक अब इसका example भी important है aspergillus, claviceps, neurospora ये neurospora है, used in genetics works ये genetics works में बहुत जादा यूज किया जाता है, और ये कई बार आप से question पुछा गया है, याद रखेगा अच्छे से ठीक है, चार example आपको दे देंगे, बोलेंगे कौन सा genetics work, genetic के work में काफी use किया जाता है, ठीक है तो neurospora, तो aspergillus, claviceps, neurospora, east penicillium, ठीक है, ये example तो अलग है इसके अलबाँ edible जो है, moral और truffle, तो moral और truffle, ये दोनो ascomicities है, जो की edible है यानि खाने योग्य है, ठीक है तो ये होगे हमारा तीसरा page और जिसमें हमने दो classes पढ़ दी, five comicities, ascomicities अब बाकी की दो class जो है मतलब besidio और dutero, वो हम आगले page पढ़ते हैं, ठीक है तो ये है हमारा आखरी page जिसमें हमें besidio mycities पढ़ना है, dutero mycities, इसके लाओ दो-तीन topics और हैं, और उसके बाद हमारा chapter complete हो जाएगा, ठीक है जो besidio mycities होते हैं, इनको commonly bracket fungi या puff ball कहा जाता है reproduction की बात करें, तो asexual spores are generally not found ठीक है, NCRT लिखता है besidio mycities में generally asexual spores होते हैं, वो पाय ही नहीं जाते हैं, sexual reproduction besidio spores होता है, जो की exogenously बनाया जाते है, besidio carpe, ठीक है, besidio carpe एक तरह की froting body होती है, ठीक है, तो besidio carpe, besidio spores बनते हैं, जिससे sexual reproduction होता है, example है paxenia, estilago और agericus, आप paxenia होता है, इसको rust fungus कहते हैं, अभी-अभी मैंने बताया था आपको की wheat rust जो होता है, वो paxenia होता है, इसी वज़े से इसको rust fungus कहा गया है, estilago के smart fungus कहते हैं, और agericus जो होता है, इसको commonly mushroom कहा जाता है, ठीक, तो यह besidio obesity हो गया, अब आते हैं इसको imperfect fungi कहते हैं, क्यों? क्योंकि जो sexual reproduction होता है, यह not known है, ठीक है, हमें पता नहीं रहता है इसके sexual reproduction के बारे में, ठीक है, और अगर किसी organism का sexual reproduction जब पता चलता है, जो कि deutromacities में है अभी, तब इसको निकाल के deutromacities से किसी और class में डाल दिया जाता है, जैसे S को में डाल दिया जाएगा, या BCDU में डाल दिया जाएगा, ठीक है? तो इसी वज़े से इसको imperfect fungi का जाता है, क्योंकि sexual जो stage होती है, वो हमें नहीं पता रहती, ए sexual reproduction को इडिया से होता है, ठीक है? एक्जामपल में है, ulternairia, coletotrichum, और ट्राइकोडरिमा, ठीक, तो यह हमारा fungi यहाँ पर complete हो गया, यानि तीनों kingdom हमने पढ़ लिये, अब हम कुछ पढ़ेंगे अलग तरे के और निस्म, जिसको acillar ornus भी का जाता है, वाइरस, वाइरस, लाइकन, यह सारे, ठीक है? जो वाइरस में दो चीज़े होती है, एक genetic material और एक protein, ठीक है? तो जो TMV है इसमें genetic material क्या है? आरने और protein code जो होती है, इसका नाम है capsid, ठीक है? capsid इसकी protein code है capsid जो है, छोटी-छोटी unit से बनी हुई है, जिससे capsomayer कहते हैं, ठीक है? अब एक scientist है MW bizernic, जो bizernic थे हैं, इन्हों ने virus को contagion vivum freedom कहा, इसका मतलब क्या होता है? contagion मतलब होता है, infectious infectious living fluid, इसका मतलब होता है, ठीक है? तो virus को contagion vivum freedom किस ने कहा था? MW bizernic ने, Stanley नाम के एक scientist है, जिन्होंने crystallize किया था virus का ठीक है, वाइरस के छोटे-छोटे crystal बनाए थे, ठीक? crystallize किया था no virus contains both RNA and DNA कोई भी ऐसा वाइरस नहीं है, जिनका genetic material में दोनो RNA और DNA दोनों पाए जाते हो, ठीक है? जैसे आपने tobacco mosaic virus देखा, इसमें सिर्फ RNA पाए जाता है, ठीक है? तो कोई भी ऐसा virus नहीं है, जिसमें दोनो RNA, DNA दोनों पाए जाते हो, ठीक है? अब जो plant virus होते हैं, मतलब ऐसे virus जो की plant को infect करते हैं, उसमें generally single extended RNA पाए जाता है, और ये generally बात हो रही है, ऐसा confirm नहीं हमेशा होगा, ठीक है? जनरली जो virus plant को infect करते हैं, उनमें single extended RNA पाए जाता है, जो virus animal को infect करते हैं, उनमें single extended RNA या double extended RNA या double extended DNA पाए जाएगा, ठीक है? तीनों में से कोई एक ही पाए जागा, अब इस लिए दोनों चीज़े तो पाए नहीं जा सकती, bacterial virus, जानि जो bacteria को infect करते हैं, उनको bacteriophage का जाता है जो bacteriophage होते हैं, इनमें double extended DNA होता है, ठीक है? और ये भी question निट में आ चुका है, ठीक? तो virus अच्छा से याद रखेगा, virus से काफी question बनते हैं अब आते हैं, virus पे virus जो है, इसकी discovery TO Diner ने की थी, 1971 में, ये भी data आपको याद होनी चाहिए smaller than virus, virus से ये छोटे होते हैं, free RNA only अब virus में क्या होता था? RNA और protein, virus में सिर्फ RNA होता है, ठीक है? और इस RNA की खासियत क्या है? low molecular weight than virus RNA, जो virus का RNA होता था, उससे कम molecular weight का ये RNA होता है, ठीक है, virus का RNA इससे जो disease होती है, ये है potato spindle tuber disease, ठीक है? ये disease folded protein होता है, ठीक है, सिर्फ protein होता है, size जो होता है, virus के आस पास कर रहता है, similar virus के, ठीक है? जो disease होती है, इसमें दो disease है BAC और CR Jacob disease जो BAC है, इसको bovine spongy for encephalopathy कहते हैं, और इसी जो BAC है, इसी को हम mad cow disease कहते हैं, ठीक है, common name mad cow disease है, ठीक? ये BAC का perform याद रखिएगा, bovine spongy for encephalopathy, ठीक है CR Jacob disease, जिसको CJD भी कहा जाता है, ये human में होती है ठीक है, ये भी BAC के तरह की होती है, बस ये जो BAC वाली है, ये mad cow disease कहते हैं, क्योंकि ये cattle में होती है, जैसा गाय, भैस, बक्री, इस सब में, जो CR Jacob disease है, ये human में देखने हो मिलता है, ठीक है, तो ये preons हो गए है जो की सिर्फ protein के बने होता है आखरी topic इस chapter का है, lichen lichen एक symbiotic association होता है symbiotic मतलब जिसमें दोनों का फाइदा हो ठीक है, दो organism होते है यहाँपे, algae और fungi इन दोनों का फाइदा होता है, कैसे algae जो होता है, ये food बनाता है बदले में fungi जो होता है, algae को shelter देता है, साथ ही साथ water और mineral को absorb करके देता है, ठीक है जो algae वाला part होता है lichen में उसको फाइकोबायंट कहते हैं, यहाँपे T लिखना में भूल गया हूँ ठीक है, तो algae वाले part को five कोबायंट कहते हैं, जो fungi वाला part होता है, इसको my कोबायंट कहा जाता है ठीक है, अच्छे दियान रखेगा, algae को five कोबायंट, fungi को my कोबायंट, ठीक lichen जो होते हैं, good pollution indicator होते हैं, pollution अच्छी तरीके दिखाते हैं क्योंकि जहां polluted area होता है यहां पर, वहां पर यह grow नहीं करते हैं, ठीक है तो काफी अच्छा pollution indicator होता है ठीक, यह हमारा आखरी topic था, और इसे के साथ हमारा mind map complete हो गया, ठीक है, तो यह हमारा चौथा page था, यह तीसरा page था यह था दूसरा page और यह पहला ठीक है, तो mind map हमारा complete हो गया, अब सिर्फ एक chapter का mind map बचा हुआ है, जो कि मैं update करूँगा जल्दी ही, morphology of flowering plant का, ठीक है, बाकी सारे update हो चुके हैं, और आपके सामने हैं, PDF इसका आपको description में मिल जाएगा, अब उसके link क्लिक करके, आप आसानी से उसको download कर सकते हैं, ठीक है तो ठीक है, वीडियो अच्छा लगा होगा, तो like कर दीजेगा, और share कर दीजेगा, ठीक है channel को subscribe कर दीजेगा, ठीक तो support मिल जाएगा, थोड़ा अच्छा रहेगा, ठीक है ठीक है, बाई